Hello everyone, welcome to PATH CREATOR ACADEMY. PATH CREATOR ACADEMY पर आपका स्वागत है। ये मैथ सीरीज का पार्ट नंबर 8 है। इससे पहले 7 पार्ट ऑलरेडी अपलोड किए जा चुके हैं। यदि वो पार्ट आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे के रखिए, आप वो पार्ट देख सकते हैं। इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं 20 दिसंबर 2017 को शिफ्ट 1 में जो पेपर हुआ था उसमें 40 क्वेश्चन आए हुए थे मैथ के, उसमें से 20 क्वेश्चन इस भाग में डिस्कस करेंगे। इसके बाद तुरंत बाद भाग बी आएगा, उसमें 20 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये UPSI का जो एग्ज़ाम होता है, ये जो रिटर्न एग्ज़ाम होता है वो 3 फेज़ के अंदर होता है। पहला फेज़ जिसमें लिखित परीक्षा होती है, दूसरा फेज़ जिसमें फिजिकल होता है और तीसरा फेज़ जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का रहता है। ठीक है, इसके बाद ही फाइनल ज्वाइनिंग होती है। तो पहला फेज़ जो रहता है वो रिटर्न एग्ज़ाम का रहता है, वो स्कीम ये दे के रखी है, आप देख सकते हैं। ठीक है, इसमें 4 सब्जेक्ट रहते हैं, हिंदी, सामान्य हिंदी, इसके ऑलरेडी हम 18 लगभग 22 पार्ट अपलोड कर चुके हैं। ठीक है, वो आप देख सकते हैं चैनल पर जाकर, PATH_CREATO ACADEMY आप सर्च कीजिएगा, वो मिल जाएंगे आपको। और मूल विधि भी इसके लगभग 7 पार्ट हम अपलोड कर चुके हैं, वो भी देख सकते हैं। और ये जो मैथ का है ये पार्ट नंबर 8 है। ठीक है, इसके टोटल 54 पार्ट आएंगे, ये पार्ट नंबर 4 है। और रीजनिंग के ऑलरेडी 7 पार्ट अपलोड किए जा चुके हैं, उसके भी 54 पार्ट आएंगे। ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर पहला देखते हैं। देखिए 122वें नंबर पे आया था, वैसे क्वेश्चन नंबर तो वीडियो के हिसाब से तो पहला क्वेश्चन है। ठीक है, अगर a is equal to x ratio x comma 3 की एक गुणज और b is equal to x ratio x comma 5 की एक गुणज, अगर b minus a धनात्मक पूर्णांक है तो x का कम से कम मान क्या हो सकता है। देखिए जहां पर ये तो आपको ये समुच्चय से क्वेश्चन है पहली बात तो। ठीक है, तो समुच्चय में जो समुच्चय रहता है उसको रिप्रेजेंट करने की दो विधि रहती है। समुच्चय को रिप्रेजेंट करने की कितनी विधि रहती है? दो विधि रहती है। कौन कौन सी? एक पहली विधि जो रहती है उसे हम रोस्टर या सारणीय विधि बोलते हैं। कौन सी? सारणीय या रोस्टर विधि। मैं शॉर्ट शॉर्ट में लिखूंगा, है ना, क्योंकि ये माउस से पूरा तरीके से लिखते नहीं बनता ठीक से। ठीक है, दूसरा इसे सारणीय या रोस्टर विधि बोलते हैं। दूसरी को बोलते हैं गुणन या समुच्चय निर्माण विधि, गुणन या समुच्चय निर्माण विधि। ठीक है, तो सारणीय और रोस्टर में आप देखेंगे ये जो ब्रैकेट, करली ब्रैकेट रहता है, इसके अंदर कॉमा, सिंपल कॉमा लगे रहते हैं और चीजें दी रहती हैं। ठीक है, तो इसे हम बोल देते हैं सारणीय रोस्टर विधि। इस तरीके से रिप्रेजेंटेशन को बोलते हैं सारणीय रोस्टर विधि। और जो गुणन या समुच्चय निर्माण विधि रहती है उसके अंदर इस करली ब्रैकेट के अंदर आपको इस RATIO में चीजें मिलेंगी, इस RATIO में।
ठीक है, ये दूसरा है गुणन या समुच्चय निर्माण विधि। तो इसके अंदर कुछ साइन है वो भी इंपॉर्टेंट देख लीजिए। जैसे कभी कभी ये साइन आपको दिखेगा, ठीक है, तो इसे बोलते हैं यूनियन। क्या बोलते हैं? यूनियन। और फिर कभी कभी आपको ये साइन दिखेगा, इसे बोलते हैं इंटरसेक्शन, ठीक है। और एक और जो साइन रहता है वो इस तरीके से, ये इसे बोलते हैं हम रिक्त समुच्चय, ठीक है। फाई का जो साइन रहता है इसे हम बोलते हैं रिक्त समुच्चय, ठीक है। तो तीन इंपॉर्टेंट साइन हो गए और ये समुच्चय को रिप्रेजेंट करने की ये विधि हो गई दो, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर जो दे के रखी है इसी तरीके से विधि दे के रखी है, ठीक है। इसमें क्या लिखा रहता है, जैसे x RATIO x comma 3 का एक गुणज कॉमा लिख सकते हैं यहाँ पर अंग्रेजी के स्वर, ठीक है, फिर कॉमा 5 के एक गुणज, इस तरीके से लिखे रहते हैं इसमें। तो ये है गुणन या क्या बोलते हैं, गुणन या समुच्चय निर्माण विधि को रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। तो अभी एक और चीज बातें हैं, समुच्चय जो रहता है समुच्चय के 5 टाइप रहते हैं। कितने टाइप रहते हैं? 5। वो भी पूछ लेते हैं कभी कभी। पहला टाइप रहता है सीमित समुच्चय, दूसरा रहता है असीमित समुच्चय, तीसरा रहता है रिक्त समुच्चय, उसको हम फाई से डिनोट करते हैं, ठीक है। और चौथा रहता है एकल समुच्चय और पांचवा रहता है तुल्य समुच्चय, ठीक है। तो ये 5 टाइप रहते हैं समुच्चय के, ठीक है। अब आते हैं हम क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कह रहा है, x का कम से कम एक मान। अच्छा, a और b 3 की एक गुणज। तो देखिए a बराबर जैसे मैंने लिख लिया इस तरीके से देकर रखा है x RATIO x और 3 का एक गुणज, 3 का गुणज मैंने मान लिया x है, तो 3 का एक गुणज ऐसा मान लिया। अब x की जगह पे 1 रखूंगा वो भी 3 का गुणज, 2 रखूंगा वो भी 3 का गुणज, ठीक है। और b को मैंने मान लिया इसी तरीके से है x RATIO x और वो देख रखा है 5 का एक गुणज, उसको मैंने 5x मान लिया, ठीक है। अगर x की वैल्यू मैं 1 रखूंगा तो वो भी 5 का गुणज है, 2 रखूंगा वो भी 5 का गुणज है, ठीक है। तो फिर अगर b minus ए कर दें, अब b minus ए करना है हमको, b minus ए करोगे तो क्या बचेगा बताओ, 5 में से 5x में से 3x चले जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या बचेगा, 2x बचेगा ओनली, ठीक है, 2x बचेगा। तो x का कम से कम मान क्या हो सकता है, देखिए 3 रखेंगे, x की वैल्यू 3 रखेंगे तो हमको 6 मिलेंगे, x की वैल्यू 1 रखेंगे तो हमको केवल 2 मिलेंगे, और जितनी भी ज़्यादा वैल्यू रखेंगे तो आप ज़्यादा संख्या मिलेंगी। कम से कम क्या मान हो सकता है, 1, लेकिन 0 रख दोगे तो आप कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, तो फिर तो गलत हो आंसर हो जाएगा। तो कम से कम क्या मान हो सकता है, ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर, सॉरी सी एकदम करेक्ट हो जाएगा जिसमें 1 दिया है, ठीक है। Now question number 123 देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि 24 जनवरी 2016 से 14 जून 2016 के बीच कितने दिन होंगे ये बताना है। तो देखिए 24 जनवरी 2016 से 14 जून डेज बताना है, ठीक है, के बीच बताना है, ठीक है। तो 24 जनवरी 2016 से अब इसमें कितने दिन बचे हैं अभी, 24 6 30 प्लस 1 31 का होता है, ठीक है। और ये फरवरी है तो ये 29 का ये होगा, ठीक है। जनवरी फरवरी मार्च में कितने रहते हैं 31, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल में कितने रहते हैं 30, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई में कितने रहते हैं 31, और जून में कितने हैं 14, लेकिन 14 के बीच पूछा है ना तो 13 तक लेंगे ओनली, ठीक है। तो अब बस काउंट कर लीजिए कितने डेज हो गए, 3 4 5 9 5 14 15 15 6 21 की 1 कैरी 2, ठीक है, कैरी 2 2 1 3 3 6 3 9 9 3 12 9 3 12 13 14, बस 1 1 4 1। ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 141 दिन होंगे। Now question number 125 देखिए, रघु 5/4 की बजाय 4/5 से एक संख्या को गुणा किया। रघु ने 5/4 की बजाय, इधर की नहीं छपाए, की बजाय, के बजाय या की बजाय 4/5 से एक संख्या को गुणा किया। गुणा की गणना में प्रतिशत त्रुटि की गणना करो, ठीक है। तो इसके दो तरीके हैं, एक तो एक्स मान के कर सकते हैं, लेकिन हम संख्या मान के करेंगे। देखिए बटे में 4 लिखा है और इधर बटे में 5 लिखा है, तो हम ऐसी संख्या मान लेते हैं जो 4 और 5 से कटती हो। 4 और 5 से 20 ले लो, सबसे छोटी संख्या है ना, 40 भी ले सकते हैं, 60 भी ले सकते हैं, लेकिन हमने 20 ले ली। अब 20 को 5/4, ये तो तुम्हारा रियल नंबर था, इससे करना था गुणा, तो 20 को हमने मान लिया वो संख्या 20 है। अब हमें इसे गुस्सा मतलब गुणा करना था, 4 से 5 से करेंगे तो मतलब 25 आंसर आना था, ठीक है। लेकिन हमारा आंसर कितना आ रहा है, उसने क्या कर दिया गलती से, 4 को ऊपर लिख दिया, नीचे 5 को लिख दिया, तो 5 चौका 20, 4 चौके 16, ये हमारा गलती वाला आंसर हो, ये हमारा सही आंसर है। तो कितने की गलती हो रही, मतलब 9 की कमी हो रही कि नहीं, ठीक है। वही तो पूछ रहे हैं कि गणना मतलब त्रुटि की प्रतिशत में गणना करें। अगर नंबर में बोली जाए तो 9 की गलती हो रही, और इसी को अगर परसेंट में बोला जाए तो 9 किस पे गलती हो रही, 25 पे, ठीक है। सही पे मतलब ये जो सही है इस पे गलती होगी ना, 25 चौके 100, 9 चौके 36, मतलब 36% की गलती हुई कि नहीं, कितने की गलती हुई, 36% की। तो ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Now next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 125 क्या कहता है, एक 3 किलोमीटर की दौड़ एक्स बाय को 60 मीटर की दूरी से या 5 सेकंड से, मतलब डिस्टेंस कितनी है 5 सेकंड बराबर है 5 सेकंड नहीं है ना, 5 सेकंड बराबर है 60 मीटर की डिस्टेंस बाय को, है ना, बाय को से हरा देता है। ज्ञात करें कि एक्स द्वारा दौड़ को पूरा करने में कितना वक्त लगा होगा। दौड़ कितने की है, 3 किलोमीटर की, अगर मीटर में देखें तो 3000 मीटर की दौड़ है, ठीक है, इतनी दौड़ है। तो 5 सेकंड या 60 मीटर है ना, तो अगर इसकी स्पीड हम निकालें तो 60/5 करेंगे ना हम, ये जो बाय है, बाय है ना, बाय, तो 12 से अगर कितना 5 है ना, 5 से भाग देंगे तो यह आएगा 12, तो 12 मीटर पर सेकंड तो दौड़ रहा होगा बाय। कौन दौड़ रहा होगा, बाय। उसे दौड़ना कितना था, 3000 मीटर, तो उसे समय कितना लगता अगर पूरा कंप्लीट करने का समय कितना लगता, 12 एकम 12, 12 दूनी 24, 6 बचे 12 पंचे 60 और 0 का 0, 250 सेकंड लगते उसे। लेकिन क्या हुआ, वो 5 सेकंड से वो मतलब 250 सेकंड लगते अगर वो कंप्लीट करता तो, लेकिन वो 5 सेकंड से हार गया, मतलब 5 सेकंड एक्स पहले ही पहुंच गया होगा, तो 250 पे नहीं पहुंचा होगा, एक्स कितने पे पहुंचा होगा, 245 पे ही पहुंच गया, 5 सेकंड या 60 मीटर से हार गया, ठीक है। तो 245 पे अगर एक्स की पूछा जाए तो 245 पे एक्स पहुंच गया होगा। बाय की पूछा जाए बाय कितने पे पहुंचना थी, तो बाय पहुंचना थी 250 पे, ठीक है, लेकिन वो पीछे रह गया। Now question number 126 देखिए, दो संख्याओं का योग 50 है, मैंने मान लिया x plus Y, पहले पढ़ लेते हैं पूरा। योग 50 है और दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक 5 और 180 है, तो संख्याओं का व्युत्क्रम का योग ज्ञात करें, व्युत्क्रम का योग ज्ञात करना है, ठीक है। तो ये मान लिया कि दो संख्याएं हैं x और y, इनका योग कितना है 50, ठीक है। इसे करने से पहले LCM और HCF के दो फॉर्मूले पहले याद रखो, मैंने पहले भी बताए हैं। पहला तो ये पहली संख्या नहीं, पहला ये नहीं, ये वाला देखो, अगर कभी पहली संख्या और दूसरी संख्या RATIO में देके रखी है, उनका RATIO देके रखा है, ए माना कोई संख्या है और बी का कोई RATIO देके रखा है, और इधर देके रखा है आपको HCF, ठीक है, और इधर देके रखा है आपको LCM, LCM भी देके रखा है, ठीक है। पहला फॉर्मूला बता रहे हैं, तो इधर C होगा और LCM कैसे निकलेगा, A गुणित B गुणित C, मतलब जो RATIO है इन तीनों का आपस में गुणा कर दो तो LCM निकल आएगा। HCF already C दे के रखा है, ठीक है। और पहली संख्या निकालना है तो A गुणित C कर दोगे, इधर निकालना है पहली संख्या कितनी है तो A गुणित C कर दोगे तो आपको पहली मिल जाएगी, दूसरी निकालना है तो B गुणित C कर दोगे तो दूसरी मिल जाएगी, ठीक है। तो पहली संख्या मिल गई, दूसरी संख्या मिल गई, HCF मिल गया, LCM मिल गया। तो इसी से ड्राइव होता है दूसरा फॉर्मूला, वो होता है पहली संख्या गुणित दूसरी संख्या बराबर में आ जाता है आपका HCF into LCM, ठीक है। ये दो फॉर्मूले LCM और HCF के मैंने बता दिए इधर से, है ना। अब हम एक क्वेश्चन करते हैं, दो संख्याओं का योग 50 है, तो मैंने मान लिया x plus y दो संख्याएं, उनका योग 50 है, ठीक है। दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक 5 और 180 है, ठीक है। तो लघुत्तम समावर्तक इसमें देखिए दो संख्या हमने x और y माना, x into Y उनका लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक 5 इंटू 180 है, इतना है, ठीक है। 18 5 90, 900, 900 हो जाएगा। ये पहला मान लो, ये दूसरा मान लो। देखो, और उनके व्युत्क्रम का योग ज्ञात करना। व्युत्क्रम क्या होता है, 1/x plus 1/y, ये निकालना है हमको। तो x y का अगर हम LCM ले लें तो x y बराबर ये y plus x बचेगा, ठीक है। तो x plus y या y plus x हमारा कितना है, 50 है, तो 50 रख दो, और x into Y कितना है, 900, तो 900 रख दो, ठीक है। 0 से 0 कट हो जाएगा, 5 से कट दो, 5 एकम 5, 4 बचा 5 अट्ठे 40, 1/8, सॉरी 18, 1/18 जहां पे होगा वो हमारा करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Now question number 127 देखिए, तीन मिश्रण की बराबर मात्रा में पेट्रोल और मिट्टी का तेल इस RATIO में है, ठीक है, के अनुपात में है, मतलब 2:3 है, 4:5 है। ये पेट्रोल है, ये मिट्टी का तेल है, ये पेट्रोल है, ये मिट्टी का तेल है, ये पेट्रोल है, ये मिट्टी का तेल है। तीन बर्तन होंगे, तीन मिश्रण की बराबर मात्रा, मतलब तीन जगह पर रखे होंगे, एक कंटेनर ये हो जाएगा, एक कंटेनर ये, एक कंटेनर ये। अगर तीनों को एक साथ मिलाया जाए तो आखिरी मिश्रण में पेट्रोल और मिट्टी का तेल किस अनुपात में बनेगा। अब हम समझ लेते हैं कि एक बड़ा कंटेनर है, इसको भी इसमें उड़ेल दिया, इसको भी इसको में उड़ेल दिया और एक इसको, तो लास्ट में जो बचेगा वो कितना बचेगा। तो देखो इसमें 2:3 का था और इसमें 4:3 का था और इसमें 6:1 का था, ऐसा था। तो अगर इसका पार्ट देखा जाए तो कितना है, ये 2/5 है, हिस्सा देखा जाए तो 2/5 है, क्योंकि 3 और 2 5, तो नीचे टोटल उसमें से 2 हिस्सा है, ठीक है। RATIO 3/5 हो जाएगा। ये तो हो गया दो हिस्सा तो है तुम्हारा पेट्रोल और 3 हिस्सा है आपका मिट्टी का तेल, ठीक है। तो इसी तरीके से 4:3 मतलब 4/7 और ये 3/7 हो जाएगा, ठीक है। और ये 6 और 1 7, मतलब 6/7 और 1/7, ऐसा ही है। तो ये तो है हमारा पेट्रोल और ये है मिट्टी का तेल, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ये भी पेट्रोल है, ये भी पेट्रोल है और ये और ये मिट्टी के तेल है। तो हमें क्या करना है, पेट्रोल पेट्रोल और पेट्रोल इस कंटेनर में आएंगे तो पेट्रोल पेट्रोल को जोड़ दो आप अलग से, 3/5 प्लस 4/7 प्लस 6/7, ये तो होगा या हमारा क्या, पेट्रोल पेट्रोल। अब इधर अलग से मिट्टी का तेल जोड़ दो, 3/5 प्लस इधर कितना था 3/7 प्लस 1/7, ठीक है। अब इनको सॉल्व कर लीजिए सिंपल, 7 पन्ना 35 मतलब 35 LCM आ जाएगा, ठीक है, बट और 7 3 21 हो जाएगा इधर, प्लस 21 कैसे हुआ देखिए, 5 से डिवाइड करोगे 7 आएगा, 5 7 35 और 7 का गुणा 3 में करोगे तो 21 आ गया, ठीक है। अब 7 से डिवाइड किया, 7 पन्ना 35, 5 आया, 5 चौके 20 प्लस 7 से डिवाइड करो 5, 5 6 का 30, ये आ गया आपका। इधर ये चल रहा है अपना पेट्रोल और इधर मिट्टी का तेल का कर लेते हैं, तो 35 और 5 7 3 21 हो जाएगा ये, प्लस 7 से करोगे तो 5 आएगा, 5 3 15 हो जाएगा, 7 से करोगे तो 5 आएगा, 5 एकम 5 हो जाएगा, ठीक है। तो 15 5 20 और 20 40 और एक 41/35 आ गया इधर, 41/35 तो आ गया ये मिट्टी का तेल। और इधर देखिए ये 30 था ना, 7 से करोगे 5 6 का 30, हाँ 30 है, 30 और 20 50, 50 20 70, 71/35 इधर आ जाएगा, 71/35, कुछ गड़बड़ है, 20 और 30 50, 60 70, 60 70, 7 पन्ना 35, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, 2/5 था ना, 3/5 कैसे लिखा, ये 2/5 है, ठीक है। 35 लोगे तो 5 7 35, 7 दूना 14, इधर 14 आएगा, ठीक है, 14 और 14 प्लस 20 प्लस 30 50 60 64, 64, 64 अपॉन 35, तो 35 से 35 कैंसिल हो जाएंगे, 64 RATIO 41 आ जाएगा। अगर देखिए मिट्टी का तेल बाद में पूछ रहे हैं, हाँ जैसा पूछा था वैसे ही पूछ रहे हैं, पेट्रोल पहले पूछा, पेट्रोल और मिट्टी का तेल, तो पेट्रोल और मिट्टी का तेल, तो पेट्रोल 64 और मिट्टी का तेल 41 हो जाएगा। तो इस कंटेनर में क्या मिलेगा आपको, 64 RATIO में मिलेगा आपका पेट्रोल और 41 मिलेगा मिट्टी का तेल, ठीक है। ये बड़े वाले कंटेनर में हो गया, ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Now next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 128 क्या कहता है, इन आंकड़ों के अनुमानित मध्यमान की गणना करें। कॉलेज अनुमानित मध्यमान, अनुमानित मध्यमान जो रहता है उससे मध्यमान जो रहता है, मध्यमान का फॉर्मूला रहता है, मध्यमान का क्या रहता है फॉर्मूला, मध्यमान बराबर क्या L plus capital F upon 2 minus oh sorry N upon 2, capital N upon 2 minus F, ये ऊपर रहेगा और बटे में रहेगा स्मॉल एफ और इंटू एच, ठीक है। अब देखिए इनमें चीज़ें समझिए क्या होता है। सबसे पहले जब भी इस तरीके का फॉर्मूला हो तो हमें बारंबारता तो दे के रखी थी, संचयी बारंबारता और निकाल लेते हैं। संचयी बारंबारता हम CF से प्रेजेंट करते हैं, CF यानी संचयी बारंबारता। संचयी बारंबारता कैसे निकाली जाती है, जो सामने वैल्यू है पहले टाइम तो 4 का 4 ही रहेगा, इधर निकाल लेते हैं इसमें, है ना। और फिर दूसरे टाइम में 15 प्लस 4 इस तरीके से ऐड होगा, 15 प्लस 4 कितना हो जाएगा 19, ठीक है। फिर 19 और 8 कितना हो जाएगा 27, और 27 और 3 कितना हो जाएगा 3, 30। ये संचयी बारंबारता आ गई। और मध्यमान का मतलब रहता है इनके मध्यमान की गणना करना, तो हमें कोई ऐसा बीच का पंक्ति सिलेक्ट करना पड़ती है जो बीचों बीच हो। तो अभी ये 4 हैं तो इनका बीच कैसे सिलेक्ट करें, तो हम क्या कर लेते हैं, ये बीच वाला ऊपर वाला एक सिलेक्ट कर लेते हैं रैंडमली, इसे मान के चलनी है, ठीक है। अब इसमें देखिए एच क्या होता है, एच क्या रहता है, उनके बीच की हाइट यानी डिफरेंस रहता है। कितना डिफरेंस आ रहा है, 11 से 19 20 के बीच कितना डिफरेंस है, 9 का है कि नहीं, तो एच बार एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी 9, ठीक है। और एल का मतलब रहता है लोअर लिमिट, मध्यमान की निम्न सीमा रहती है। निम्न सीमा कितनी है 11, इसे बोलते हैं 11, मतलब ये निम्न सीमा रहती है। अगर इसकी बात करें इसमें निम्न सीमा क्या है तो 31, इस उच्च सीमा कितनी है 40। और अभी हमारा मध्यमान इससे निकल रहा है तो मध्यमान मतलब बीच के इससे तो निकलेगा मध्यमान, तो इसमें निम्न सीमा क्या है 11, उच्च सीमा कितनी है 20, लेकिन हमें तो निम्न सीमा L की जरूरत है, तो L कितना हो जाएगा 11, ठीक है। और n क्या रहता है, n क्या रहता है सम ऑफ बारंबारता रहता है, इनको जोड़ दीजिए वो आपका n आ जाता है। तो देखिए 15 4 19 और 3 22 और 8 30, तो n बराबर कितना आ गया सम ऑफ the बारंबारता n रहता है। हमें n बटे 2 की जरूरत है तो n बटे 2 निकालिए, n बटे 2 मतलब 15 हो जाएगा, ठीक है। तो n बटे 2 अपना कितना हो गया 15, तो हम इधर जो n बटे 2 है उसकी जगह 15 रख सकते हैं, ठीक है। फिर आता है हमारा कैपिटल एफ। कैपिटल एफ और स्मॉल एफ को समझ लीजिए क्या रहता है। कैपिटल एफ क्या रहता है कि जो संचयी बारंबारता में कैपिटल एफ को बोलते हैं मध्यिका वर्ग से पूर्व वर्ग की संचयी बारंबारता। जो मध्यिका वर्ग है इससे पूर्व वर्ग की संचयी बारंबारता। देखिए ये जो मध्यिका वर्ग है इससे पूर्व वर्ग कौन सा है, ये वाला ऊपर वाला, उसकी संचयी बारंबारता। तो उसकी संचयी बारंबारता कितनी है 4, कितनी है 4। तो यही होता है कैपिटल एफ, तो ये हो जाएगी आपकी कैपिटल एफ हो जाएगी 4, ठीक है। और स्मॉल एफ क्या रहता है मध्यिका वर्ग की बारंबारता, तो मध्यिका वर्ग की बारंबारता कितनी है 15 और ये 4, मतलब कैपिटल एफ इधर आता है और स्मॉल एफ इधर आता है। मध्यिका वर्ग की बारंबारता मतलब स्मॉल एफ, स्मॉल एफ बराबर 15, ठीक है। तो ये हो गई सारी वैल्यू हो गई, सारे डाटा समझ में आ गया कैसे रखे जाते हैं। बस ये निकाल लिया तुमने, 15-20 सेकंड के अंदर बस। तो फिर इसके बाद तो वैल्यू पुट करना है आपको, तो मध्यमान में वैल्यू जब रखेंगे तो मध्यमान is equal to मध्यमान, फटाफट वैल्यू रख दीजिए, देखने ही से समझ में आ रहा है। L मतलब लोअर लिमिट 11 है, प्लस n/2, n/2 ही निकाल लिया था हमने, 15 आया था, और 15 माइनस 4 करना है क्योंकि F जो रहता है कैपिटल F रहता है, संचय बारंबारता, ये जो संचय बारंबारता क्या बोलते हैं, मध्यिका वर्ग से पूर्व वर्ग की संचयी बारंबारता, मध्यिका वर्ग से पूर्व वर्ग की संचयी बारंबारता, तो वो कितनी आई थी 5, कितना आया था F 4, n/2, sorry इधर हाँ 4 लिखा ना, बटे में क्या है स्मॉल एफ, स्मॉल एफ कितना है 15, और उनकी एच मतलब हाइट मतलब उनका गैप कितना है 9 का है। तो अगर 15 में से 4 गए तो कितने बचेंगे, इधर 11 हो गया और इधर भी 11 और इधर 15 और इधर इंटू 9, 3 से कट करेंगे, 3 3 का 9, 3 5 15, 11 3 33/5, 33/5, और इधर प्लस में 11 तो चल ही रहे, 5 से कट कर दो, 5 6 का 30, 3 बचा, 5 6 का 30, 30 30 है ना, 11 और 6 17, 17.6, 17.6 के नियर जो आंसर होगा इसे हम मान सकते हैं 17 भी मान सकते हैं और 18 भी मान सकते हैं, जो भी ऑप्शन में मिले। तो हम 17 लगाएंगे, 17 है, अगर ऑप्शन में 18 होता तो हम 18 लगाते, तो ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, I hope आपको समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर 129 देखिए, एक परियोजना का काम 12 कर्मचारियों द्वारा 15 दिन में पूरा किया जाना है। एक परियोजना है जो 12 कर्मचारियों द्वारा 15 दिन में कंप्लीट की जाना है। ठीक है, अगर 3 कर्मचारी पहले दिन से ही अनुपस्थित हैं तो बचे हुए लोग अपने काम करने की दर में कितनी बढ़ोतरी करेंगे ताकि परियोजना का काम समय पर पूरा हो सके। ठीक है, तो देखिए जब भी वर्क एंड टाइम के क्वेश्चन आएंगे उसमें भी मैंने दो फॉर्मूले बता कर रखे, तुरंत पता हो जाना चाहिए। एक MKD मजदूर कार्य और दिवस वाला, तो इसमें यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे वैल्यू होंगी, तो बहुत जगह यही फॉर्मूला लगेगा। ठीक है, इसी से सॉल्व करेंगे, ये भी इसी से सॉल्व होगा। और दूसरा फॉर्मूला MDH वाला, M मजदूर MDH, इसमें क्या रहता है, मजदूर डे हावर और W work और रुपए। जब भी रुपए वाला रहेगा MDH 1 इधर रख लेना 2, M2 D2 H2 D2 H2 और W2 और R2। ठीक है, और ये 1 रहेंगे। ठीक है, 1 1 1 1 1, MDH M1 D1 H1 W1 R1 बराबर ये दो फॉर्मूले आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। और फिर इसके बाद सवाल करते हैं। अभी ये पहला है, जैसे मतलब बहुत सारे जो वर्क एंड टाइम के क्वेश्चन है वो इन्हीं दोनों से सॉल्व होने वाले हैं। तो देखो अभी ये 129 है, वो भी इसी से सॉल्व होने वाला है। कैसे देखिए, एक परियोजना का काम 12 व्यक्ति, कितने व्यक्ति, 12 कर्मचारी, सॉरी कितने कर्मचारी हैं 12, ठीक है, 12 कर्मचारी द्वारा 15 दिन में पूरा किया जाना है। ठीक है, तो व्यक्ति कितने हैं? 12। एक काम है, के मतलब काम और डी मतलब दिन, 15 दिन में किया जाना है। MKD बन गया, 15 दिन में पूरा किया जाना है। और इनका मल्टीप्लिकेशन देख लीजिए वो कैसे होता है। पहले इसमें होगा, इसका इसमें गुणा होगा, इसका इसमें, इसका इसमें और इसका इसमें, इस तरीके से गुणा होता है इनमें। ठीक है, और दूसरा क्या, फिर क्या बोला है, अगर 3 कर्मचारी पहले ही दिन अनुपस्थित हो जाएं, पहले 12 थे, 3 पहले ही अनुपस्थित हो गए तो 9 ही बचे, तो बचे हुए लोग अपने काम करने की दर में, तो बचे हुए लोग पहले काम कितना, मतलब कितने दिन में कर पा रहे हैं वो तो देख लें, फिर उन्हें अगर 3 अनुपस्थित हो गए तो इन्हें टाइम कितना लग रहा है, तो गुणा कर देते इस तरीके से, क्रॉस ही होगा। ठीक है, 9 का 1 में करेंगे और फिर x में करेंगे, 9 इंटू 1 इंटू x इस तरीके से, बराबर 12 इंटू 1 इंटू 15 इस तरीके से। ठीक है, तो 9 से कट करें, 3 3 ज़ा 9 और 3 4 ज़ा और 3 5 ज़ा, और 5 गुणे 4 करेंगे तो x की वैल्यू आ गई 20। तो इनको कितने दिन लग रहे हैं? 20 दिन लग रहे हैं। x बराबर आ गया 20। अगर 3 लोग अनुपस्थित हो गए, पहले 12 थे, 9 ही लोग आए, 3 एब्सेंट हो गए, तो फिर तो 20 दिन लग रहे हैं, मतलब डेज ज़्यादा लग रहे हैं। तो वही तो पूछ रहे हैं कि कितनी बढ़ोतरी करना पड़ेगी, तो 5 से हमें बढ़ाना है कितने, 5, मतलब 15 से 5, तो 5 की बढ़ोतरी करना पड़ेगी, कहाँ, कितने से, 15 से। तो वही PERCENTAGE में पूछा है कितने PERCENTAGE की, इतने PERCENTAGE की। ठीक है, 5 एकम 5, 5 3 15, 100/3 होता है 33/1/3, ऑप्शन नंबर 3 होता है कि नहीं? देखो कट करके देख लो, 3 3 ज़ा 9, 1 बचा, 3 3 ज़ा 9, 1/3, 1/3, 33, 33 सही 1/3%। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं 130 क्वेश्चन। मान लें पूर्णांक n greater than और इक्वल टू 1 के लिए n factorial बराबर ये 1 into 2 into 3 into dash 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 n। अगर x equal to x 8 की पावर 2 इंटू 15, जब x को 16 फैक्टोरियल से विभाजित करें तो शेष क्या होगा? जो x की वैल्यू है ये इतनी सारी, जब x को 16 फैक्टोरियल से डिवाइड करें तो क्या होगा? देखिए x बराबर दे के रखा है 8 का वर्ग मतलब 64 लिख लें हम, और इंटू इसको क्या करते हैं, अभी देखो नीचे 16 फैक्टोरियल आ रहा है तो 16 इनमें से कॉमन नहीं ले सकते हैं, लेकिन हम पहला नंबर को देख लें 15 फैक्टोरियल तो कॉमन ले सकते हैं, तो 15 फैक्टोरियल को 15 इधर, अभी पहले 15 ही लिख लो, 16 को कैसे लिख सकते हैं, 16 इंटू 15 लिख सकते हैं कि नहीं, ठीक है, और इन प्लस और 17 को कैसे लिख सकते हैं, 17 इंटू 16 इंटू 15 ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं बताइए। प्लस 18 को कैसे लिख सकते हैं, 18 factorial into 17 factorial into 16 factorial into 15 factorial ऐसे लिख सकते हैं 18 को। मतलब थोड़ा सा 15 तक एलोबरेट कर दिया। क्यों कर दिया, क्योंकि हमें 15 फैक्टोरियल कॉमन निकालना है। कॉमन क्यों निकालना है वो भी बताते हैं। अगर इधर 64 है और इंटू 15 फैक्टोरियल कॉमन आ गया, सवाल को सिंपल बनाने के लिए निकालना है, तो फिर इधर 1 बचा, इधर 16 बचा, इंटू 17 इंटू 16 बचा, बचेगा कि नहीं। फिर इधर 15 निकाल लिया तो 18 इंटू 17 इंटू 16 बचेगा, 18 इंटू 17 इंटू 16 बचेगा, ठीक है। इतनी सारी बची संख्या। अब बटे में क्या चल रहा है हमारा, बटे में चल रहा है हमारा 16, जब x को 16 फैक्टोरियल से भाग देना है तो 16 फैक्टोरियल को कैसे लिख सकते हैं, 16 फैक्टोरियल इंटू 15 फैक्टोरियल ऐसे लिख सकते हैं इतना, ठीक है। तो ये 15 से ये 15 तो पूरा कट रहा है ना, और 16 चौके होते हैं 64, 16 4 ज़ा 64। तो अभी कुछ पूरा की पूरी तरह कट गया, कट गया ना, तो शेष क्या होगी, शेष कुछ बचा, 4 से कट गया। अब ये 4 का गुणा जो है ना इधर पूरा बच जाएगा, तो मतलब कुछ रिमाइंडर आएगा क्या, कोई रिमाइंडर नहीं आएगा। जब नीचे तो कुछ बचा ही नहीं है तो क्या रिमाइंडर आएगा, 4, मतलब ये 4 का जो भी ये आंसर आएगा, आप पता नहीं इनको गुणा करोगे, करने की जरूरत नहीं है, इनका पूरा गुणा करोगे इंटू 4 कर दोगे तो कोई रिमाइंडर कहाँ से बचा, कोई रिमाइंडर नहीं बचा ना। तो हम क्या करेंगे, तो शेष क्या होगी, 0 शेष आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Now next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 131, निम्न को दिया गया कौन सा विकल्प, निम्न में से दिया गया कौन सा विकल्प 9 से विभाज्य है। देखिए विभाज्यता के नियम भी मैंने बता दिए पहले, 2 से कौन कौन सी चीज विभाज्य होती है जिनके पीछे 0, पूरे देख लेते हैं अभी, 0 2 4 6 8, ये चीजें अगर पीछे 0 दिख जाएंगी तो वो 2 से विभाज्य। 3 से कौन विभाज्य होंगे, जैसे एक संख्या लिखी है 3 7 9, इन्हें आपस में जोड़ के देखना पड़ेगी, वो अगर 3 से विभाज्य है तो वो भी संख्या भी विभाज्य हो जाएगी। जैसे 7 3 10 9 19, तो ये 3 से विभाज्य नहीं है क्योंकि ये 19 जो है ना वो 3 से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। अब 4 आता है, 4 के लिए आपको जनरली 3 4 9 2 6 ये लास्ट के दो नंबर देखना पड़ेंगे, क्या ये 4 से डिवाइडेड हैं, 4 6 24, 2 बच रहे हैं, नहीं, तो ये पूरी संख्या भी 4 से डिविजिबल नहीं है। 5 वाले में रूल क्या बोलता है कि अगर 0 है और 7 है सॉरी 5 है, लास्ट में क्या है 0 है 5 है, तो वो 5 से डिविजिबल है, ठीक है। और 8 का देखिए, 8 कब डिविजिबल होता है, जनरली 3 4 9 6 8 9, ये लास्ट के 3 डिजिट से भाग देना पड़ती है 8 को। अगर ये डिविजिबल है तो पूरा डिविजिबल है। 8 8 64, 8 8 8 जा 64, 4 बचेगा 49 हो जाएगा, तो 8 5 40, 8 6 48, तो 1 बच रहा है ना, तो ये संख्या 8 से डिविजिबल नहीं है। 11 का और इम्पोर्टेंट रहता है। 11 में क्या बोलता है कि जो भी नंबर हैं उनमें सम स्थानों का ऐड कर दो और जो विषम स्थान है उनको माइनस कर दो, ठीक है। तो उनका जो रिजल्ट है या तो 0 आना चाहिए या 11 आना चाहिए। इसके मल्टीपल में आएगा तो वो 11 से डिवाइड है। कैसा, देखिए सम स्थान मतलब क्या, 2 6, सम स्थान सम जगह पे आ रहा है, ये दूसरे नंबर पे आ रहा है, तीसरे चौथे नंबर पे आ रहा है, तो 6 और 2 को जो ऐड करोगे तो 8 हो जाएगा। और विषम स्थान 3 और 1, 1 और 3 4 और 6 10, तो ये 10, और 10 में से 8 गए तो कितने बचे 2, तो ये तो 11 से डिविजिबल नहीं है। लास्ट में हमको क्या मिलना चाहिए, या तो 0 या 11, तो वो संख्या 11 से डिविजिबल होती है, ठीक है। तो ये डिवीजन के रूल देखिए। तो अभी हमारा 9 आया है तो 9 का वही रूल रहता है जो 3 का रूल रहता है, ठीक है। तो आप क्या इसमें क्या करेंगे, हम संख्या को क्या करें करके देखेंगे, डिवाइड करके देखेंगे, ठीक है, मतलब आपस में जोड़ के देखेंगे। पहली संख्या को जोड़ते हैं, 4 और 2 6 और 5 11, 11 और 6 17 और 3 20, तो ये 20 जो है ना 3 से डिविजिबल है, अगर 3 से भी नहीं है तो 9 से भी नहीं है, ठीक है, तो 9 से भी नहीं होगी, ठीक है। अब हम देखते हैं ऑप्शन नंबर डी, 4 और 6 10 और 2 12 13 14 5 19, तो ये भी डिविजिबल नहीं है, ठीक है। फिर हम देखते हैं बी वाला, 6 और 6 12 3 15 16 17 और 18, तो ये देखिए 18, ये 3 से भी डिविजिबल है तो 9 से भी डिविजिबल होगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Now question number 132 देखिए क्या कहता है कि 75 लीटर क्षमता वाले एक कंटेनर में एक प्रावेशिक और एक निकासी टैंक है। एक टैंक बना लिया एक बढ़िया सा, ठीक है। अब इसमें दो पाइप लगे हुए हैं, एक तो इधर से निकलने वाला लगा है और एक इधर से भरने वाला लगा है, ठीक है। अगर दोनों को एक साथ खोला जाता है तो कंटेनर 5 मिनट में भर जाता है, पर अगर निकासी नली के प्रवाह की दर दुगनी कर दी जाती है तो है और दोनों नलियों को एक साथ खोल दिया गया तो कंटेनर के भरने का समय तिगुना हो जाता है। जब केवल प्रवेशिका नली खोली गई तो कंटेनर को भरने में कितना समय लगेगा, ये क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए 75 लीटर है, इसकी क्षमता कितनी है, 75 लीटर।
तो हम कैसे करते हैं, जो भी हमारा एफिशिएंसी रहती है वो इधर रहती है, वर्क एंड टाइम से ही है क्वेश्चन, मतलब कंटेनर वाला है, पाइप एंड सिस्टर्न वाला। तो टोटल वर्क कितना है हमको पहले ही से देख के रखा है, टोटल क्षमता है उसकी 75 लीटर, ठीक है। तो ये टोटल वर्क के करीब आता है 75 लीटर। तो क्षमता वाले एक कंटेनर को एक प्रावेशिक, और अब इसमें देखिए एक तो है फिल करने वाला पाइप और एक है एम्प्टी करने वाला, है कि नहीं। एक जो एम्प्टी कर रहा है ये एम्प्टी कर रहा है और ये फिल कर रहा है, ठीक है, ये दो पाइप है। अगर दोनों को एक साथ खोला जाए तो 5 मिनट में भर जाएगा। ये 5 मिनट में कब भरेगा, कितने से गुणा करें कि आंसर 5 आए, तो 15 से अगर मैं गुणा करूंगा तो 5 आएगा। तो इन दोनों की एफिशिएंसी कितनी होना चाहिए, 15। देखिए 15 से अगर मैं भाग दूंगा इसे 75 में तो ये 5 मिनट में भर रहा है कि नहीं पूरा, बस तो ऐसा ही तो करना है। तो इन दोनों की एफिशिएंसी कितनी आना चाहिए, पॉजिटिव, मतलब 15 आना चाहिए एफिशिएंसी, ठीक है। तो 15 कैसे आ सकती है, देखिए इन दोनों को अगर मैं 25 इधर मान लूँ कि 25 फिल कर रहा होगा, पॉजिटिव मान लूँ, 25 में से -10 निकल जा रहा होगा, -10 मैंने मान लिया कि एम्प्टी कर दिया, तो 25 में से 10 गए तो 15 आ जाएगा प्लस का कि नहीं, बस। तो ये इसी को 25 को मान के करते हैं, तो 25 से भरा तो ये 5 मिनट में भर भी रहा, कंडीशन सेटिस्फाई, बिल्कुल। इन दोनों की क्षमता निकल आई, मतलब भरने वाले की क्षमता निकल आई 25 और खाली करने वाले की क्षमता निकल आई, तो खाली करने की क्षमता निकल आई -10, ठीक है, बराबर। पर ये मानना है आपको अपने हिसाब से, है ना, ऐसे नहीं कि कहीं पे कोई ट्रिक मेरे को देख रखी है तो इसका आपको आ जाएगा आंसर, ये मानना है, बाय प्रैक्टिस आ जाएगा। तो कंटेनर 5 मिनट में भर जाता है, यहाँ तक हो गया, भर रहा है। पर अगर निकासी नली की प्रवाह दर को दोगुना कर दें, तो अभी -10 निकल रहा है तो इसको दोगुना कर दो, -20 कर दो, ठीक है। अगर -20 कर दोगे तो 25 में से 20 गए तो फिर तो हमारे पास ओनली 5 फिल कर रहा है। दुगना कर दी गई तो दोनों नलियां एक साथ खोल दिया जाता है तो कंटेनर के भरने का समय तिगुना हो जाता है। अब तो हमारी कितनी 5 एफिशिएंसी आ रही टोटल, तो तिगुना हो रहा है कि समय, देखो अब 75 को 5 से डिवाइड करो, 75 को 5 से डिवाइड करो, 5 एकम 5 और 5 25, समय अब कितना 15 मिनट लग रहा है, पहले कितना लग रहा था 5 मिनट। बताइए तिगुना समय होगा कि नहीं, 5 से 15, बिल्कुल। तो कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है तो कंटेनर को भरने का समय तिगुना हो जाता है। जब केवल प्रवेशिका नली खोली जाती है, मतलब प्रवेशिका मतलब भरने वाली खोली जाती है, तो कंटेनर को भरने में कितना समय लगेगा। प्रवेशिका नली मतलब केवल प्रवेशिका नली, तो देखिए प्रवेशिका नली कितना भर रही थी, 25, तो 25 को अकेला खोल दो तो कंटेनर कितने समय में भर जाएगा, 75 25 25 3 75, 3 मिनट लगेंगे कि नहीं, तो कितना आंसर हो जाएगा, 3 मिनट। ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 132 का ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट है, ठीक है। Now next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 133, मेरी अलमारी में 30 गेंदें पूरी तरह अव्यवस्थित तरीके से रखी हैं। अगर 10 काले हैं, 10 लाल हैं, 10 मान लिए काले मतलब ब्लैक हैं, और 10 लाल हैं मतलब रेड हैं, और 10 भूरे हैं, 10 मतलब ब्राउन है, ठीक है के हैं। लेकिन मैं अंधेरे में रंगों का अंतर नहीं कर सकता। मुझे अलमारी में कितनी गेंदें लेनी चाहिए ताकि एक ही रंग की कम से कम एक जोड़ी मौजूद हो। देखिए अगर मैं हाथ डालूं इसमें से, मतलब अलमारी में हाथ डाल के निकालूं, कोई एक गेंद निकाली इसमें से, तो वो तो ब्राउन भी हो सकती है, रेड भी हो सकती है, और ब्राउन हो सकती है, रेड हो सकती है, ब्लैक भी हो सकती है, ठीक है। तो इसमें एक तो वैसे भी ऑप्शन में है नहीं, अगर दो निकालूंगा तो ये एक ब्राउन हो सकती है, एक रेड हो सकती है और एक ब्लैक भी हो सकती है, ठीक है। दो निकाला तो ठीक है। तो उनने क्या बोला है कि ताकि एक ही रंग की कम से कम, तो संभावना क्या है कि अगर मैं 3 गेंदें निकालूंगा तो ये संभावना हो सकती है कि ये किसकी निकाला है, एक इसकी निकाला है, एक इसकी निकाला है, तो ये संभावना हो सकती है कि नहीं। लेकिन अगर मैंने 4 गेंद निकाली तो मेरे को एक संभावना जरूर है कि अगर एक इसकी निकाल आई, एक इसकी निकाल आई, एक इसकी निकाल आई, मान लेते हैं कि ऐसा निकाल आई, ठीक है, तो एक पक्का रिपीट हो जाएगी वापस से, तो एक जोड़ी हमारी बन जाएगी। तो ये 4 में संभावना है, कितने में, 4 में। 3 में तो ऐसा हो सकता है कि इसकी भी निकल आई, इसकी भी निकल आई, इसकी, तो हमारी जोड़ी कहाँ बन रही है एक रंग की। लेकिन हमें क्या करना है, एक रंग की मतलब जोड़ी बना, रंग की कम से कम एक जोड़ी होना चाहिए। तो ये 4 की संभावना है। जब आप 4 बॉल निकालेंगे तब एक संभावना है कि हाँ तुम्हारी मतलब कोई से कलर की एक जोड़ी बन जाएगी। लेकिन 3 में एक संभावना थोड़ी है, उस संभावना की बहुत ज़्यादा कम चांस है, लेकिन 4 में प्रोबेबिलिटी उसके ज़्यादा है। तो ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Now question number 134, 7200 रुपये के मूलधन पर 9 महीने के लिए 50/3% के सालाना दर पर साधारण ब्याज का होगा। तो देखिए SI कैसे निकलता है, SI का सिंपल फॉर्मूला क्या होता है, PRT upon 100। तो P कितना देके रखा है, 700 इंटू 9, लेकिन महीने मंथ में देके रखा है तो इसे ईयर में कन्वर्ट कर देंगे। और 50/3 मतलब 1/6 होता है, वैसे लिख देता हूँ, लेकिन 50/3 और परसेंट दे के रखा है तो नीचे तो 100 आएंगे।
ठीक है, 50 दूना 100, ठीक है, और 12 6 72, 600, और 2 से कट किया 3 दूना 6, 6 से कट किया 100, मतलब 900 रुपये आ रहा है कि नहीं आपके। एक option number A correct answer हो जाएगा, 900 रुपये, 900 रुपये, 134 का ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, now next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 135। देखिए इस तरीके का क्वेश्चन को हम दो तरीके से सॉल्व करेंगे। 0.63 ये बार वाला क्वेश्चन है, 0.63 इस पे बार नहीं लगा, इस तरीके से आ रहा है 63 63, ठीक है, और प्लस प्लस दूसरा कितना है 0.37 37 37 और dot dot dash dot dot dash, और फिर लिखा है 0.82 80, फिर लिखा है 80, फिर लिखा है 80। ठीक है, इनको ऐड कर दो, 7 3 10 की 0, हाथ की आई 1, 8 और 1 9 3 12 और 6 18 की 8, हाथ की आई 1, 7 3 10 और 1 11 की 1, हाथ की आई 1, 6 और 1 7 और 8 15 3 18 की 8, हाथ की आई 1, 7 3 10 और 1 11 की 1, हाथ की आई 1, 8 और 1 9 3 12, 12 और 6 18 की 8, हाथ की आई 1, 1.81 81 इस तरीके से आ रहा है। तो हम इसको कितना मान सकते हैं, 1.81 के बाद फिर 8 आ रहा है तो 1.82 मान सकते हैं कि नहीं, तो 1.82 ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहला तरीका ये था कि इस तरीके से कर सकते। दूसरा क्या रहता है, जब भी कोई नंबर रिपीट होते जाता है तो हम उसे सिंपली क्या कर देते हैं, 63 है फिर 63 फिर 63, जो नंबर रिपीट हो रहा है उसके ऊपर बार लगा दिया, सिंपल। ठीक है, पहला ये। दूसरा क्या कह रहा है 0.37, तो 37 जब रिपीट हो रहा है अधिक बार तो 37 पे बार लगा दें। तीसरा क्या है 0.80, इस तरीके से आ रहा है तो इस पर भी बार लगा देते हैं। ठीक है, अब जब बार हम हटाते हैं तो हमेशा क्या करते हैं, जो बार है उसको हटाया कितने नंबर पे, 2 नंबर पे तो 2 9 लिख लिए, जब ये बार है इसको हटाया तो 2 9 फिर लिख लिए, और नीचे 2 9 फिर लिख लिए। इनको आपस में जोड़ दीजिए ऊपर को ऊपर, नीचे एलसीएम लेंगे 99 ही आएगा, और 7 3 10 की 0, हाथ के 1, 8 1 9 3 12 और 6 18, 180, इस तरीके से आ रहा है। ठीक है, अब 180 से आप क्या कर देंगे, इसे डिवाइड कर देंगे 99 को, तो 99 मतलब वन टाइम तो जा रहा है, ठीक है, 99 बन जा 99, तो अभी कितने बचे रहेंगे 1 और 80, 81 बचे रहेंगे, फिर 0 कर देंगे आप। ठीक है, तो या फिर सिंपल काटो ना पहले 9 से 9 2 जा 18, 0 9 1 जा 9, 11 से कट कर दो, 11 एकम 11, 9 बचे रहेंगे, 11 8 88, 88 मतलब 2 बचे रहेंगे, 0, 11 एकम 11, 1.81, 1.81, ऐसे आते जा रहे हैं ना, तो 1.82 ले सकते हैं इसको, ठीक है। और भी आ रहे हैं ना आगे तक, 1.81 फिर 8 आ रहे हैं ना, तो ऑप्शन नंबर 1.82 करेक्ट, 135, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136 का। एक नाव प्रभाव के साथ 20 मिनट, प्रभाव के साथ मतलब ऐसा पानी बह रहा होगा उसके साथ है ना, 20 मिनट में 400 मीटर चली जा रही है। कितनी? 20 मिनट में 400 मीटर की डिस्टेंस, मतलब इतनी इतनी 400 मीटर मान लें, 20 मिनट लग रहा है उसको ट्रैवल 400 मीटर तय करने में प्रभाव के साथ। मतलब उसकी धारा की भी कुछ गति होगी, वो तो बह रही है साथ में, वो तो बह रही है अपनी स्पीड से, प्लस धारा उसका सहयोग कर रही है, तो ऐसे बह रही है ना। तो इसी के देखिए नाव बोट एंड स्ट्रीम के सबसे पहले मैं चार इंपॉर्टेंट फॉर्मूला लिखवाता हूँ, उससे लगभग मैं जो फॉर्मूले लिखवाता हूँ उनसे 80 to 85% question हो जाते हैं, ठीक है। फिर जो बाकी बचते हैं उनका तो फिर दिमाग लगा के ही करना पड़ती है। पहला formula x is equal to होता है SB plus SB, और y is equal to होता है SB। बहुत सिंपल और बहुत जल्दी याद होने वाले फॉर्मूले SB, वो चारों के चारों गति के हैं। अब x को यहाँ पे क्या माना है, x को माना है प्रवाह की दिशा में गति, मतलब क्या बोल सकते हैं, प्रवाह की दिशा में, जिस दिशा में ये प्रवाह हो रहा है उसी की दिशा में गति, ठीक है। और SB मतलब माना है speed of boat in still water, मतलब शांत पानी में जल की गति, शांत पानी में बोल सकते हैं, शांत पानी में बोट की गति, ठीक है, शांत पानी में बोट की गति। और ये प्लस में भी लिखा है तो ये है स्पीड ऑफ स्ट्रीम, मतलब धारा की गति। सब गति गति है, सारी गति हैं, जितने भी देखें सब गति हैं। धारा की गति, ये धारा की गति होगी, बह रही होगी ना। मतलब अगर हमें प्रवाह की गति निकालना है, प्रवाह की गति कहाँ पे, मतलब फ्लो जहाँ पे, मतलब जो जैसे ये धारा बह रही है इसी की दिशा में अगर निकालना है, प्रवाह की दिशा में बोट की गति, तो x निकालेंगे, SB और SB को जोड़ देंगे तो आ जाएगा। बाय क्या होता है, विपरीत। अगर हमें ये निकालना है अपोजिट, मतलब अनुप्रवाह, हाँ सही पॉइंट आया, अनुप्रवाह। अगर हमें अनुप्रवाह निकालना है, अनुप्रवाह मतलब जिस डायरेक्शन में पानी बह रहा है वो निकालना है, तो हम क्या करेंगे, SB plus SB को जोड़ देंगे तो हमारा अनुप्रवाह निकल आएगा। अब ऊर्ध्व प्रवाह निकालना है, ऊर्ध्व प्रवाह मतलब बाएं, तो क्या करेंगे, SB minus SB कर देंगे, मतलब speed of boat in still water minus velocity of stream, आप माइनस कर देंगे तो आपको मिल जाएगा बाय, ठीक है। अब इनके भी निकालने के फॉर्मूले हैं। अगर हमको SB निकालना है, मतलब speed of boat in still निकालना है, तो हम क्या करेंगे, 1/2 और x plus Y. बहुत सिंपल फॉर्मूले हैं, चार और बहुत काम के फॉर्मूले, ठीक है। और अब एस भी भी निकालना है तो क्या करेंगे, 1/2, इसी सीक्वेंस में आप याद रखिए बहुत जल्दी याद हो जाएंगे, बाय एक्स माइनस वाई, ये होगा चार फॉर्मूले, ठीक है। बस अब हमें क्या निकालना है, अनुप्रवाह, एक प्रवाह के साथ, प्रवाह के साथ बह रही तो मतलब हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, ये वाला लगाएंगे कि नहीं,
ठीक है। ये तो वैसे देखिए, ये तो इसमें शांत पानी में देख नहीं रखा, कुछ नहीं देख रखा, तो इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, स्पीड ऐसी निकालेंगे, डिस्टेंस कितना 400
और बटा 20, 20 से कट कर देंगे 20, 20 मीटर पर सेकंड, मीटर पर मिनट में, मीटर पर मिनट बह रही है ये एक नाव प्रवाह के साथ, प्रवाह के साथ मतलब एक्स आ गया आपका, ये क्या आ गया एक्स, ऐसे निकाल ली, ये आ गया एक्स। और ये तो प्रवाह के साथ बह रही है, नाव की गति ऊर्ध्व प्रवाह के मुकाबले के साथ दुगनी है, ऊर्ध्व प्रवाह के मुकाबले के साथ दुगनी है, तो उसका ऊर्ध्व प्रवाह मतलब बाय कितना होगा, 10 हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि ऊर्ध्व प्रवाह मतलब जिस धारा, ये धारा जैसे इधर साइड से बह रही है, हम इधर साइड से आ रहे हैं, तो उस साइड में उसकी वो बोला है ऊर्ध्व प्रभाव के मुकाबले दुगनी है, जो प्रभाव के जैसे प्रभाव मतलब जिस डायरेक्शन में ना पानी बह रहा है उसी डायरेक्शन में जा रहा है तो 20 मीटर पर मिनट जा रहे हैं आप, और लेकिन उल्टी डायरेक्शन में आओगे तो आप 10 मीटर पर मिनट आ पाओगे, केवल 10 मीटर पर मिनट, एक मिनट में कितना 10 मिनट, मतलब 10 मीटर आ पाओगे एक मिनट में, लेकिन अगर फ्लो की डायरेक्शन में जाओगे तो 20 मीटर जाओगे, ठीक है। तो ये दोनों चीज निकल आई बस। अभी क्या बोल रहा है, निम्न विकल्पों में से कौन सा सही संबंध प्रदान करता है, सही संबंध प्रदान करता है। अब एस भी स्थिर पानी में नाव की गति और प्रवाह की गति, तो स्थिर पानी एस बी और एस बी भी निकाल लो, तो एस बी कैसे निकल जाएगी, देखो एस बी तो ऐसे ही निकल रही ना, एस बी बराबर एक्स और वाई को जोड़ के 2 का भाग दे दो, 20 और 30 को जोड़ के 2 का भाग, सॉरी 10 और 20 को जोड़ के 30 हो जाएंगे, 30/2 मतलब 15, 15 आ गया एस बी, और इसके बाद आएगा एस भी, और तो क्या करोगे 20 माइनस 10 मतलब 5, ठीक है, 15 5 आ गई। अगर RATIO देखा जाए तो इसका 5 3 15 और 5 1 5, 3 RATIO, ये 3 गुना है, और धार मतलब speed of boat in still water 3 गुना है और वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम 1 है, ठीक है। तो स्थिर पानी में नाव की गति is equal to 3 गुणित प्रवाह की गति, बिल्कुल 3 गुणित, देखिए अगर स्थिर पानी में नाव की गति जो है वो 3 गुना है प्रवाह की गति से, स्थिर पानी में है कि नहीं 3 गुना, इससे 3 गुना है कि नहीं है प्रवाह की गति से, जो प्रवाह की गति आ रही है 1, उससे 3 गुना है ये स्थिर पानी में नाव की गति 3 गुना आ रही, तो ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा 1/2 बोल रहा है, नहीं 1/2 नहीं आ रहा है, इससे 3 गुना आ रहा है, तो क्योंकि ये 5 आ रहा था ये 15 आ रहा था, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 137 देखिए, राम ने दो बराबर रकम की दो भिन्न लोगों को दी, दो बराबर रकम है दो भिन्न लोगों को दी, उन्होंने पहले व्यक्ति पर 5% साधारण ब्याज पर लगाया, 5 साल के अंत में उनसे ब्याज 1000 रुपये मिले। 1000 जैसे हमको मिल जाते हैं तो P निकल आएगा इजीली। ये 5 है और ये 5 है और इधर 100 है, 25 चौके, मतलब P बराबर आ जाएगा 4000। ठीक है, P बराबर कितना आ जाएगा 4000 मिले। तो दूसरे व्यक्ति को उन्होंने केवल 2 साल के लिए रकम दी, वह उस पर ब्याज की कितनी दर लगाए ताकि इतनी ही राशि प्राप्त कर सके, इतनी ही राशि प्राप्त कर सके जितनी उन्होंने पहले व्यक्ति से वसूली। पहले व्यक्ति से तो 1000 रुपये वसूले, तो 1000 उस राशि पर कितनी दूसरे व्यक्ति को उन्होंने 2 साल के लिए रकम दी, ब्याज लगाया। अच्छा 2 साल के लिए दी, तो ये 4000 रुपये जो हैं उनने कितने साल के लिए दे दिए, 2 साल के लिए। तो रेट पूछ रहा है, रेट कितना लगाए ताकि उसे 1000 रुपये मिल सके। तो रेट निकल आएगा इससे 1 2 1 2 1 1, 4 दूना 8, 100/8 मतलब होता है आर बराबर आ जाएगा 100/8। कैसे आएगा देखिए, 4 दूना 8 है, 8r, देखिए और डिटेल में कर दूँ इसे, 100 बराबर 8r आ गया, 8r, तो आर निकालोगे तो 100/8 हो जाएगा। तो इधर क्या हो जाएगा, 8 एकम 8, 2 बचा, 8 दूना 16, 12.50 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट है। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 138 देखिए, अगर एक वस्तु की लागत मूल्य पर 20% का लाभ होता है, तो मान लिया 100 रुपए की कोई वस्तु थी, उस पर 20% का लाभ मतलब 120 रुपए में बेच रहे हैं, तो इधर 20% का लाभ हो रहा है कि नहीं। इसकी विक्रय मूल्य पर लाभ प्रतिशत निकालना है। जो लाभ प्रतिशत कैसे निकालते हैं, रुपए में देखा जाए तो 20 रुपए का लाभ होगा, अगर परसेंट निकालना है तो 20/100 कर देंगे तो वो परसेंट निकल आएगा, लेकिन हमें विक्रय मूल्य पे निकालना है। विक्रय मूल्य कितना था 120, 120 पे निकालना है, बस इतना सा पूछा है इस क्वेश्चन में। 20 छिंग 120, 100/6 मतलब 50/3, 50/3 करोगे तो कितना होगा 16.66। देख लेते हैं, 3 एकम 3, 3 छिंग 18, 2/3, 16.23%। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, दो गाड़ियां ए और बी अगले एक घंटे के भीतर निर्धारित की गई हैं। दोनों गाड़ियों के सभी यात्री हॉल में इंतजार कर रहे हैं, ठीक है। हॉल में बैठने की क्षमता है 1500 रुपये, सॉरी 1500, जिसमें से 10% खाली है। प्रतीक्षारत यात्रियों में 40% महिलाएं, 10% खाली है और जो जितने बच्चे हैं प्रतीक्षा कर रहे हैं उसमें 40% महिलाएं हैं। और प्रत्येक ट्रेन में बैठने की क्षमता प्रतीक्षालय में बैठने की क्षमता की 2/3 है। जितने ट्रेन में उतने ही लोग बैठ सकते हैं, जितने उधर वेटिंग हॉल में वेट कर रहे हैं उनका 2/3, ठीक है। ट्रेन ए के यात्रियों में सवार हुए, ट्रेन ए के यात्री ट्रेन में सवार हुए। ट्रेन बी में सवार आधे यात्री महिलाएं हैं। अच्छा, ट्रेन ए में सवार आधे यात्री महिलाएं हैं, अच्छा आधे महिलाएं हैं तो आधे पुरुष हो जाएंगे, ठीक है। बाकी यात्री ट्रेन बी में सवार हुए, अब जो बचे रहेंगे वो बी में सवार होंगे। ट्रेन ए के सवार पुरुषों की संख्या आधे होंगे और ट्रेन बी में सवार महिलाओं के बीच के अनुपात क्या होगा? देखिए बड़ा है सवाल लेकिन हो जाएगा। दो गाड़ियां ए और बी अगले एक घंटे के भीतर निर्धारित की गई, ठीक है। दोनों गाड़ियों के सभी यात्री हॉल में इंतजार कर रहे हैं। हॉल में बैठने की क्षमता 1500 है, कितनी है? 1500। इतने लोग बैठे हैं, जिनमें से 10% खाली है। अगर 10% खाली है मतलब 150 खाली है, तो 15 में से 200 घटाओ तो कितना बचेगा? 1300, 1350। 1350 लोग इंतजार कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, वेटिंग हॉल में इधर बैठे हैं पूरे हॉल के अंदर 1350, ठीक है। 10% खाली है, इधर तक आ गए, खाली हो गए 10%, 1500 है, 10% खाली है ही नहीं है। प्रतीक्षा यात्रियों में से 40% महिलाएं। अब 1350 का अगर 40% निकालूं तो कितना होगा? 1304 कर दूं, 135 गुणे 4 कर दें, 5 का 20, 0, 2 बचा, 13 चौके 52, 13 55, 540। तो 540 आपकी महिलाएं हो जाएंगी कि नहीं? 540 हो जाएंगी महिला, मतलब फीमेल। अगर 540 महिलाएं होंगी तो पुरुष कितने हो गए? 40 इसमें से घटाओगे आप तो ये 1310, 1310 में से 500 और घटा दो, मतलब 810 पुरुष हो जाएंगे, 810 हो जाएंगे अपने मेल, ठीक है। 40% महिलाएं हैं तो बाकी पुरुष हो जाएंगे। प्रत्येक ट्रेन में बैठने की क्षमता प्रतीक्षालय में बैठे यात्रियों की 2/3 है। तो ट्रेन की क्षमता कितनी है? प्रतीक्षालय में जितने बैठे हैं 1350, उनकी 2/3 है, उनकी 2/3, 2/3, तो 3 से कटेंगे, 3 चौके 12, 1 बचा, 3 5 15, 0, 450 दूना 900, 900 लोग बैठेंगे भाई ट्रेन में। ट्रेन की क्षमता है 900, दो ट्रेनें गुजरना है ए और बी, ठीक है। और ये क्या हो गया?
ये पूरे पुरुष हो गए, ये महिलाएं हो गई, मतलब ये महिलाएं हो गई और ये पुरुष हो गए, इतने लोग बैठे हैं, वेट कर रहे हैं, ठीक है। ट्रेन ए के यात्री ट्रेन में सवार हुए, ट्रेन ए में सवार आधे यात्री महिलाएं, आधे यात्री महिलाएं हैं, बाकी यात्री ट्रेन बी में सवार हुए। आधे जो यात्री हैं वो महिलाएं हैं, ठीक है। तो महिलाएं कितनी थी? देखिए टोटल महिलाएं के आधे यात्री जो हैं वो महिलाएं, यात्री थे कितने? 1350, उनके आधे करेंगे हम तो 6 कितने होंगे? 1350 के आधे करेंगे तो कितने निकलेंगे? आधे, क्या बोला क्या है, बैठे यात्रियों की 2/3 है। ट्रेन ए के यात्री ट्रेन में सवार हुए, ट्रेन ए में सवार आधे यात्री महिला हैं, बाकी ट्रेन बी में सवार हुए। Train A, okay okay, train A के सवार आधे यात्री महिलाएं हैं, मतलब ट्रेन ए में बनते कितने हैं? 900 लोग, तो 450 क्या हैं? महिलाएं, ठीक है, 450 महिलाएं, तो ऑब्वियसली 450 पुरुष हो जाएंगे, ठीक है। 900 आधे यात्री हैं, ये तो एक ही बात हो गई ट्रेन ए की बात, ठीक है। अब बाकी ट्रेन बी में हुए तो बी में कितने सवार हो जाएंगे बताओ। अब ये टोटल महिलाएं कितनी थी? 540 और 810 पुरुष थे, 450 ऑलरेडी सवार हो गई, तो कितने बचे? 50 40 90 और बची, 90 ट्रेन बी में बैठ जाएंगी। और यहाँ पर 450 गए यदि तो 50, तो 500 और 300, 800 और 10, मतलब 360, 360 पुरुष उसमें बैठ जाएंगे बस। ये महिलाएं मतलब फीमेल, ये ट्रेन ए के और ये मेल बन गया। अब क्या पूछा है देखो, ट्रेन ए में सवार पुरुषों की संख्या, ए में सवार पुरुषों की संख्या 450 है और ट्रेन बी में सवार महिलाओं की संख्या, ट्रेन बी में सवार महिलाओं की संख्या 90 है, कि बीच का अनुपात क्या होगा? बीच का अनुपात मतलब 450 RATIO 90 पूछ रहे हैं, RATIO 90, 0 से 0, 9 एकम 9, 9 पन्ना 45, 5 RATIO 1, 5 RATIO 1 कहीं पे आ रहा है, कहाँ पर आ रहा है? ऑप्शन नंबर बी के अंदर, ठीक है, बी आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ना क्वेश्चन नंबर 140, आनंद बाबू और चंदू को 5625 रुपए के नगद पुरस्कार मिले।
ठीक है, पुरस्कार की रकम को तीनों के बीच इस तरह बांटा जाना है कि आनंद को बाबू और चंदू को एक साथ मिलने वाली राशि का 1/2 मिले और बाबू को आनंद और चंदू को एक साथ मिलने वाली राशि का 1/4 मिले। बाबू के मुकाबले आनंद की हिस्सेदारी रुपए में कितनी अधिक होगी, ये पूछा है। देखिए आनंद, बाबू और चंदू को कितने रुपए मिल रहे हैं, 5625 रुपए के नगद पुरस्कार मिले। ठीक है, पुरस्कार की रकम को तीनों के बीच इस तरह बांटा जाना है। मैंने मान लिया इधर देखिए आनंद, बाबू और चंदू ABC हो गए ना, कि आनंद को बाबू और चंदू को मिलने वाली राशि का 1/2। तो देखिए आनंद को बाबू और चंदू को मिलने वाली जो रकम है, को मिलने वाली राशि का 1/2 जो मिली 1/2, ऐसा हो गया। मतलब इसे क्या लिख सकते हैं, a बराबर b plus c को कैसे लिख सकते हो बताओ। इधर 2 RATIO लिख देंगे, इधर 1 RATIO, इस RATIO में मिल रहा है। ठीक है, ये होगा ABC का। अब दूसरा देखिए, और बाबू को आनंद और बाबू को मतलब बी, बाबू को आनंद और चंदू, आनंद और सी चंदू को मिलने को एक साथ मिलने वाली राशि का 1/4, 1/4, 4 इधर कर दो, 4 इधर, सॉरी 4 नहीं, 1 ही आएगा ना इधर, और बी और सी बटे 4, ए और सी बटे 4 हो जाएगा। ठीक है, 1 RATIO 4 ये हो गए। ए का RATIO 1 आ रहा है और बी प्लस सी 2 आ रहा है और इनका 4 आ गया, इधर 1 आ गया। तो देखिए इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो रहा है, 5 हो रहा है कि नहीं, और इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो रहा है, 2 और 1 3 हो रहा है। तो ये बराबर होना चाहिए, इधर भी ABC है, इधर भी ABC है, तो दोनों को बराबर होना चाहिए। इधर 5 हो रहा है तो अगर हम इधर 5 का गुणा कर दें, मतलब 5 एकम 5 और 5 दूना 10, और इधर हम 3 का गुणा कर दें, 3 एकम 3 और 3 चौके 12, तो 12 और 3 15 हो गए और 10 और 5 15 हो गए, अभी बराबर हो गए। तो देखो ए का RATIO तो पहले ही वैसे ही आ गया, ए बराबर हो गया 5 RATIO, बी बराबर हो गया 3 RATIO, ठीक है, तो सी बराबर कितना हो जाएगा, टोटल 15 हो रहा है ना, 5 3 8 हो गए, तो सी बराबर 7 RATIO हो जाएगा, हो गया ना 15। देखिए अब जोड़ के भी देख लीजिए, ए बी सी तीनों को जोड़ेंगे तो 15 हो जाएगा, ए बी सी तीनों को जोड़ेंगे और बी और सी को जोड़ेंगे तो 10, बी और सी को जोड़ लो 7 3 10, ए अकेला का 5 हो रहा है ना इक्वल, सब ठीक। बस अब आगे क्वेश्चन पूछ रहा है जो उसका आंसर दे दीजिए। बाबू के मुकाबले आनंद की हिस्सेदारी, बाबू 3 RATIO में है और आनंद है 5 RATIO में, 7 3 10 5 15, 15 RATIO की राशि दे के रखी है इनमें क्वेश्चन में, कितना दे के रखी है 5625, और हमें 2 RATIO की वैल्यू निकालना है। 15 3 45, 15 चौके 60, 15 3 45, 5 6 11 बचे, ठीक है, 15 छक्के 90, 15 सत्ते 105, 105 बचे मतलब 7 बचे, 15 5 75, 375 आ रही एक RATIO की वैल्यू। और हमको क्या बताना है, बाबू के मुकाबले आनंद, बाबू और आनंद, बाबू के मुकाबले आनंद को कितना अधिक मिल रहा है, तो बाबू के मुकाबले आनंद का, बाबू के मुकाबले आनंद की हिस्सेदारी, बाबू को 3 मिल रहा है, आनंद को 5 मिल रहा है, मतलब कितना अधिक मिल रहा है, 2 RATIO. एक RATIO की वैल्यू 375 है तो 2 RATIO की वैल्यू 375 का डबल, 375 का डबल कितना होगा, 300 का डबल 600 और 75 का double 150, 600 750। Option number A correct हो जाएगा। ठीक है, इसी के साथ हमारा पार्ट नंबर 8 खत्म होता है। ये हमारा पार्ट नंबर 8 था। जो लोग नए हैं PATH_CREATO_ACADEMY को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहें। और बहुत ही जल्दी पार्ट नंबर 9 आने वाला है। Thank you very much for watching.